नमस्कार, देवरिया कांड को हो गए हैं अठारह दिन। दो अक्टूबर को घटित हुआ था देवरिया कांड और आज है बीस अक्टूबर। उसमें जो सवाल हैं, जो जनता के मन में इतना बड़ा कांड हुआ और जनता के मन में जो सवाल हैं वो वैसे के वैसे ही हैं, कोई भी उसका निस्तारण सही से नहीं हो पाया है। राजनीति हो रही है, यादव वर्सेस ब्राह्मण पकड़े गए हैं, उसमें नवनाथ मिश्रा मेन आरोपी हैं, दुबे वर्सेस मिश्रा नहीं है, ब्राह्मण वर्सेस यादव कहा जा रहा है। राजनीति चरम पे है, दोनों पक्ष एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। प्रेमचंद यादव की बेटी कह रही है कि देवेश हत्यारा है, उनकी पत्नी कह रही है देवेश हत्यारा है। देवेश मार करके सुबह चला गया है, वहां से मौके से हट गया है और देवेश को फांसी होनी चाहिए। दूसरा बेटा उनका अनमोल, वो अस्पताल में भर्ती है। विधायक जी उसमें जो है सलम मणि, वो भी बढ़िया इंटरेस्ट ले रहे हैं। इधर से तो सपा पार्टी से तो तमाम लोग, अखिलेश यादव जी भी हुआ है वहाँ पे, तमाम नेता, बड़ा हाईलाइट केस है। लेकिन उसमें जो सवाल है, क्या देवेश ने हत्या की है? क्या इनको फोन करके बुलाया गया था प्रेमचंद यादव को, या ऐसे ही गए थे अपने काम से? क्योंकि प्रेमचंद यादव उनको धमकाने तो नहीं गए होंगे, हंड्रेड परसेंट बात है। धमकाने अगर जाते तो साथ में एक दो आदमी होते। आपको बता दें, प्रेमचंद यादव के यहाँ दरबार लगता था, जनता दरबार रोज लगता था, रोज आदमी केस लेके आते थे। ये सपा के सीट से जिला पंचायत सदस्य थे, इनकी माता प्रधान थी, काफी रसूखदार आदमी थे। सत्य प्रकाश दुबे इनके सामने कुछ भी नहीं। सत्य प्रकाश के भाई ओम प्रकाश और ये ज्ञान प्रकाश और साधु दुबे, ये भी बड़ा संदिग्ध आदमी है, जो साधु दुबे पूरा परिवार नष्ट करा के खुद नौकरी कर रहा है। तमाम लोग जानना चाहते हैं आखिर इसको पैसे मिले कि नहीं मिले, सबसे बड़ा सवाल है। पैसे मिले तो इसको इसकी सेवा होनी चाहिए। जब इसने एक करोड़ तीस लाख उस समय उसकी वैल्यू उसमें लिखी हुई है बैनामा में, आज तो करीब ढाई करोड़ की है। तो इसको पैसे मिले अगर, तो इसने क्या कर दिया, इतनी जल्दी पैसे कहाँ उड़ा दिए? कुछ बनवाया, घर मकान बनवाया, किसी किसी को दे दिए, कोई कहाँ इसने रुपए खर्चा कर दिए? फिर ये नौकरी क्यों कर रहा है? इसकी तो सेवा होनी चाहिए। अगर ये खेती अगर फ्री में दे दी तो ये भी बड़ा संदिग्ध आदमी है साधु दुबे। उसके बाद में आज तक आया नहीं है, इतने दिन हो गए, अठारह दिन हो गए। पुलिस लगातार फोन भी कर रही है, जो वहाँ के जो एसपी थे संकल्प शर्मा, उन्होंने भी बात की फोन पे, तब भी नहीं आया वो। इतना संदिग्ध आदमी, या तो उसको शर्म आ रही होगी, मुंह छिपाए बैठा होगा, या तो वास्तव में कम दिमाग का है। लोग बताते हैं कम दिमाग का है, हो सकता है कम दिमाग का ही हो। दूसरी बात, जो प्रेमचंद यादव थे, इनके यहाँ दरबार लगता था, उस दिन भी दरबार लगा था, लेकिन ये बिना किसी लाठी डंडे, बिना किसी हथियार, घर में राइफल भी है, राइफल है, ग्यारह लोगों के शस्त्र लाइसेंस निरस्त भी हुए हैं एसपी की रिपोर्ट में। तो <clears throat> उसके बाद में निहत्था जाता है, जो प्रेमचंद यादव हैं वो निहत्थे जाते हैं वहां पे, ना कोई लाठी डंडा ना कोई शख्स, क्योंकि घर में भीड़ लगी हुई थी, दरबार था, ऐसी रिपोर्ट्स हैं। दरबार में लोग अपनी परेशानी लेके आते थे, वो उनको सुनते थे, ऐसा उनके यहाँ रोज दरबार लगता था, ऐसा रिपोर्ट में है। तो कोई ना कोई आदमी तो उनके साथ में होता। वहां के लोग जो बता रहे हैं, जो गांव के लोग हैं, वो कहते हैं, एक स्वर में कहते हैं, एक आध छोड़ करके भले कहते हो कि देवेश ने मारा है। सबका यही कहना है देवेश ने मारा है। आपको बता दें, अगर नहीं भी मारा होगा तब भी अब गांव के लोग यही कहेंगे, क्योंकि 27 नामजद और 50 अज्ञात पे रिपोर्ट हुई है। लोग भागे भागे फिर रहे हैं, किसी के घर में 15 दिन से खाना नहीं बना है, किसी के घर में कोई है, सब गालियां दे रहे हैं, ऐसा कांड हो गया है वो। तो अब जिसको पता है, जिसने देखा है वो कह रहा है, जिसने नहीं देखा वो भी कह रहा है कि देवेश ने मारा। अब उसमें तो यही है कि अब सरकार को बहुत जल्दी इसका, सरकार को और पुलिस को खुलासा करना चाहिए। खुलासा ऐसे हो सकता है, जिस शख्स के यहाँ गए हों पता करके उनके यहाँ जाएं, उनसे बात करें, मीडिया के सामने वो शख्स आए कि हाँ हमारे यहाँ आए थे, पक्का हो जाएगा। दूसरी बात, जो कॉल वाली बात कही जा रही थी कि कॉल करके बुलाया गया, तो सरकार ने सीडीआर निकलवाया था, उसमें पता चला कि 1 अक्टूबर की रात से 2 अक्टूबर को घटना वाले समय तक कोई भी कॉल प्रेमचंद यादव के फोन पे नहीं आई थी। इनकी तरफ से जो आरोप लग रहे हैं यादव पक्ष से कि देवेश ने मारा है, इन लोगों ने बुलाया था, इनकी साजिश थी कि आज इसको निपटा देना है, इन्होंने बुलाया और इन पे हमला कर दिया, ऐसा ऐसा इनका आरोप है यादव पक्ष का। उसके अलावा इनके पास कोई आरोप है नहीं। वो तो कहाँ वो हैं, कहाँ पे सत्यप्रकाश दुबे हैं, कोई हैसियत नहीं, कुछ नहीं। मैं तो जान के हैरान हो गया, गांव के ही एक शख्स से पूछा गया, भाई सत्यप्रकाश दुबे, तो कहता मैं जानता ही नहीं हूँ, उनके कितने भाई हैं, कितनी खेती है, पता ही नहीं है। तो आपको बता दें, खेती वाली जो बात चल रही है कि इनके पास 100 बीघा खेती है सत्यप्रकाश दुबे के पास, सत्यप्रकाश दुबे के पास मात्र 20 बीघा खेती है। जो 9 बीघा खेती है वो बेच चुके हैं साधु दुबे। इनके भाई जो ओम प्रकाश दुबे थे, उन पर आरोप है सत्यप्रकाश दुबे की वाइफ पे कि इन्होंने अपने अपने जो पति का जो भाई था ओम प्रकाश दुबे, उसकी हत्या कर दी थी जहर खिला करके, ऐसा वहां गांव के लोग कहते हैं। पता नहीं भगवान जाने क्या सत्य है, कितनी बातें उसमें। बताते हैं साधु दुबे तभी चिंतित था, उसको परेशानी थी, सोच रहा था हमको भी मार देंगे, इसीलिए वो प्रेमचंद यादव के घर में रहता था। तमाम प्रकार की बातें हैं, बहुत उलझा हुआ केस है।
साधु दुबे को पैसे मिले या नहीं मिले आज तक? साधु दुबे गुजरात से आज तक क्यों नहीं आया? अठारह दिन हो गए। संकल्प शर्मा ने जो एसपी हैं उन्होंने बात भी की थी, भैया तुम्हारे यहाँ ये हो गया, फोन पे बताते हैं, रोया भी, लेकिन फिर भी आज तक नहीं आया। उसने एक करोड़ तीस लाख की जमीन जमीन तत्कालीन एक करोड़ तीस लाख की जमीन बेची, उसके बाद में नौकरी करता है गुजरात में, किसी फैक्ट्री में मजदूरी करता है। क्या राज है, उसको पैसे मिले कि नहीं मिले, कि उसने फ्री में लिख दी जमीन? ये भी बहुत बड़ा सवाल उठता है। प्रताड़ित वर्ग जो था, जो दुबे परिवार था, सत्यप्रकाश दुबे, कई बार उसने एप्लीकेशन दी थी, आईजीआरएस पर भी शिकायत की थी, और जो इनका मुख्यमंत्री पोर्टल होता है, बताते हैं बड़ी जल्दी निस्तारण होता है, वहां भी निस्तारण है, फर्जी रिपोर्ट लगाते रहे अधिकारी, तहसीलदार, लेखपाल वगैरह। सत्यप्रकाश दुबे ने तो यहाँ तक कि प्रेमचंद यादव के मकान पर भी लगा दिया था कि इनका मकान अवैध है। जब दुश्मनी होती है तो आदमी हर तरीके से उसको कोशिश करता है एक दूसरे की हानि करने की। तो इन्होंने वहां पे लगाई थी एप्लीकेशन, उसकी बताते हैं पैमाइश में आए लोग और लेखपाल वगैरह, और तीन तीन बार पैमाइश हुई, बता दिया कोई अवैध नहीं है, और आज वो अवैध निकल आया। तो ऐसे ऐसे सवाल हैं जो देवरिया केस में, जिनके उत्तर सरकार भी पता नहीं देना नहीं चाहती है, या उन पे अविश्वास के कारण। जैसे काल का जवाब तो उन्होंने दिया, सीडीआर निकलवाया, पता चला काल किसी की नहीं आई थी, फर्जी बात है। उनकी जो पत्नी है प्रेमचंद यादव की, वो कह रही थी कि किसी इन्होंने नहीं मारा, दुबे परिवार ने, किसी कोई बाहरी लोग हैं उन्होंने मारा।
तो फ्रेंड्स, समय के साथ साथ जो केस है वो हमारी स्मृति से विस्मृत होता जा रहा है, लोग भूलते जा रहे हैं, इंटरेस्ट कम होता जा रहा है, लेकिन सवाल उसमें वैसे ही बने हुए हैं जिसका जवाब कुछ ही लोग जानते होंगे। हम लोग अभी आज तक उन उन सवालों के जवाब नहीं जान पाए हैं। देखना होगा कि जब तक सवालों के जवाब मिलते हैं तब तक आपकी मेमोरी में ये केस रहता भी है या नहीं रहता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।